अस्सलाम वालेकुम जी। In this lesson we are going to learn कि इमेज को Photoshop में कैसे एडिट किया जाता है। तो अगर आपके पास Photoshop इंस्टॉल नहीं है, आप उसको डायरेक्ट लिंक से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर आपके पास अडोबी की सब्सक्रिप्शन मौजूद है तो आप वहाँ से जाके अपने टूल को इंस्टॉल कर सकते हैं अपने सिस्टम के अंदर। तो मैं अपनी इमेज को Photoshop में ओपन कर लेता हूँ। Photoshop मेरे पास यहाँ पे ओपन है। मैं अपने ब्राउज़र में जा रहा हूँ सिस्टम के, और यहाँ से जाके मैं इसको ड्रैग करके ओपन कर लेता हूँ। तो जी यहाँ पे अगर हम इसके डैशबोर्ड को देखें सो इसका डैशबोर्ड बड़ा सिमिलर है Adobe Illustrator के साथ। अगर उसको कंपेयर किया जाए, राइट साइड पे आपको कुछ प्रॉपर्टीज़ नज़र आएंगी और लेफ़्ट साइड पे आपको वैसे ही टूल्स नज़र आएंगे। तो अगर इसके लेयर्स पैनल को देखें so it's very similar thing जो कि आप illustrator में यूज़ कर रहे हैं। तो अब हम करना ये चाहते हैं कि हम इस इमेज को, the person is standing in this image, हम इस पर्सन को इस इमेज में से क्रॉप करेंगे और Adobe Illustrator में जो बैकग्राउंड है वो अपना कोई और प्लेस करेंगे। We do not need the sky, हम चाहते हैं कि हम अपना बैकग्राउंड प्लेस करें, लेकिन हमें ये वाला जो पर्सन है ये we we need this person, जो कि हम Photoshop में जाके इसको क्रॉप करेंगे। तो इसको क्रॉप करने के मल्टीपल मेथड्स हैं। I will go with a very simple one. तो यहाँ पे आपके पास कुछ सिलेक्शन टूल्स हैं। सिलेक्शन टूल्स क्या करते हैं, आपके पिक्सल्स को सेलेक्ट करते हैं। सो, अगर मैं इसको जूम करूँ तो आप लोग देखेंगे कि this image is made up of a number of pixels, hundreds and thousands of pixels आपस में मिलके इस इमेज को क्रिएट करें। यहाँ पे आके देखते हैं, सो आपको पिक्सल्स नज़र आएंगे जो कि आपस में मिलके इस इमेज को क्रिएट करें। सो सिलेक्शन टूल क्या करेगा, सिलेक्शन टूल कुछ पिक्सल्स को सेलेक्ट करेगा और हम उन पिक्सल्स को यहाँ से क्रॉप करके illustrator में लेके जाएंगे। तो उसको पिक्सल्स को सेलेक्ट करने के लिए हमारे पास यहाँ पे डिफरेंट तरह के सिलेक्शन टूल्स हैं। फॉर एग्जांपल, अगर आपने बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड सिलेक्शन करनी है सो आपके पास मार्की टूल है। अगर आपने सर्कुलर सिलेक्शन करनी है तो आपके पास एलिप्टिकल मार्की टूल है। तो इसके अलावा आपको मल्टीपल और सिलेक्शन टूल्स मिलेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास एक है जी क्विक सिलेक्शन टूल। हम इस क्विक सिलेक्शन टूल और लेसो टूल की मदद से अपने इस ऑब्जेक्ट की सिलेक्शन करेंगे। सो मैं यहाँ पे क्विक सिलेक्शन टूल ले रहा हूँ। So let's remove this marquee tool. मैं क्विक सिलेक्शन टूल पे क्लिक कर रहा हूँ तो मेरे सामने एक सर्कल आ गया और इसके अंदर एक प्लस का सिंबल बना हुआ है। मैं अपने कीबोर्ड से अगर राइट स्क्वेयर ब्रैकेट को प्रेस करूं तो ये जो क्विक सिलेक्शन टूल का सर्कल है इसका साइज़ इंक्रीज़ होता जाएगा, और अगर मैं लेफ़्ट स्क्वेयर ब्रैकेट को प्रेस करूं तो जो इसका साइज़ है वो डिक्रीज़ होता जाएगा। तो हम इसका साइज़ इंक्रीज़ करते हैं और let's start selecting our object. ठीक है, मैं क्लिक्स कर रहा हूँ और वो आइडेंटिफाई कर रहा है the object and the background. इसके बाद जहाँ पे हम थोड़ा सा गलत जाएंगे उसको हम अपने लासो टूल से एडजस्ट कर लेंगे। इसको थोड़ा सा जूम इन करते हैं। मैं अपने कीबोर्ड से लेफ़्ट स्क्वायर ब्रैकेट को प्रेस कर रहा हूँ, इसका साइज़ स्मॉल कर लेते हैं और फिर अपने कीबोर्ड से ऑल्ट को प्रेस कर रहा हूँ। तो अब आप देखेंगे वो जो सर्कल के अंदर प्लस था वो माइनस में कन्वर्ट हो रहा है। इसका मतलब है कि अगर माइनस में कन्वर्ट करके मैं क्लिक करूँगा तो ये सिलेक्शन में से इतना एरिया माइनस करेगा। सो मैं ऑल्ट प्रेस करके इसको क्लिक कर रहा हूँ और कुछ सिलेक्शन हम यहाँ पे इस टूल से ही एडजस्ट कर लेते हैं। सो इस एरिया को हमने ऐड करना है सिलेक्शन के अंदर, इस एरिया को हमने यहाँ से माइनस करना है, राइट। और इसके अलावा हम देख सकते हैं कि अगर कोई मेजर पार्ट है जो कि हमने इंक्लूड करना है या सिलेक्शन में से निकालना है तो वो हम क्विक सिलेक्शन से ही ऐड सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं, और जब माइनर डिटेल्स हैं उसको हम लोग लासो टूल से एडजस्ट कर लेंगे, राइट। सो इसके बाद जी हम लोग आते हैं लासो टूल के ऊपर। अब लासो टूल कैसे काम करता है, मैंने इस पर क्लिक किया और जैसे आप ब्रश यूज़ करते हैं, पेंसिल यूज़ करते हैं, तो बिल्कुल ऐसे ही हम इस टूल को यूज़ करेंगे। इसको मैं जूम इन कर लेता हूँ तो दिस सिलेक्शन इज़ गुड। तो यहाँ पे अगर हम इस वाले पार्ट को सेलेक्ट करना चाहते हैं, वी नीड कि जो ये वाला पार्ट है ये हमारी सिलेक्शन में इंक्लूड हो जाए। सो मैं अपने कीबोर्ड से शिफ्ट को प्रेस कर रहा हूँ और आप यहाँ पे देखें कि लासो टूल के साथ प्लस का सिंबल है। मैं इसको यहाँ से ड्रैग कर रहा हूँ और इस सर्कल को मैं वापस कंप्लीट कर लेता हूँ। तो इसने ये पार्ट मेरी सिलेक्शन में शामिल कर दिया। इसके बाद और हम देखते हैं, थोड़ा जूम आउट करके देखते हैं। सो हमें ये वाला पार्ट भी चाहिए क्योंकि ये हमारे ऑब्जेक्ट का पार्ट है। सो मैं प्लस प्रेस कर रहा हूँ, इसको ड्रॉ कर रहा हूँ और मैं इस सर्कल को क्लोज़ कर लेता हूँ। ये वाला पार्ट हमें नहीं चाहिए तो मैं ऑल्ट प्रेस कर रहा हूँ और यहाँ से इसको ड्रॉ करके बाहर वाली साइड पे लेके जाऊँगा।
ठीक है जी, इसको हम दोबारा से थोड़ा सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं। So let's remove this these pixels as well. In pixels को भी रिमूव करते हैं, जूम इन करते हैं यहाँ पे। So let's remove these pixels as well. In pixels को भी रिमूव करते हैं। ठीक है जी, आगे आते चलते हैं। So let's remove these pixels as well. तो जो पिक्सल्स आप निकालना चाहते हैं वो आपने उस एरिए की तरफ टर्न करना है जहाँ पे ऑलरेडी वो पिक्सल्स एग्जिस्ट कर रहे हैं जो कि हमारी सिलेक्शन का पार्ट नहीं है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि ये वाला पार्ट मेरी सिलेक्शन का पार्ट बने तो आपने अपने कीबोर्ड से शिफ्ट को प्रेस करना है और अपने सर्कल को उस जगह पे मूव करना है, उस जगह पे शिफ्ट करना है जहाँ पे ऐसे पिक्सल्स एग्जिस्ट करते हैं जो कि आपकी सिलेक्शन का पार्ट है। सो हमें ये वाला एरिया नहीं चाहिए तो मैं इस सिलेक्शन को बाहर की तरफ मूव करूँगा। ठीक है, आगे चलते जाते हैं और देखते हैं कि हमारे पास और कौन से ऐसे एरियाज़ हैं जिनको थोड़ा सा हम फिक्स करके अपनी सिलेक्शन को बेहतर कर सकते हैं। सो, जितना आप टाइम लगाएंगे, जितनी आप अच्छे तरीके से सिलेक्शन करेंगे उतना अच्छा आपके पास रिजल्ट आएगा। बहुत सारे तरीके और हैं सिलेक्शन के। Photoshop is actually the pro tool for editing images, for selecting pixels. So this is one of the basic method for selecting the pixels. ठीक है, तो ये ऑब्जेक्ट हमने सेलेक्ट कर लिया। सो अगर आप यहाँ पे देखें तो ये बैक का पार्ट है और ये उसकी शर्ट का कॉलर है। सो ये वाला जो पार्ट है ये भी स्काई हमें नज़र आ रहा है। सो हम इस स्काई को भी रिमूव करेंगे और इसको रिमूव करने का बड़ा आसान तरीका है। ऑल्ट प्रेस करेंगे, वो माइनस में आ गया और let's remove this part first. ठीक है, इसको सर्कल को मैं क्लोज़ कर लेता हूँ, वापस आते हैं और इसको यहाँ से वापस ले जाते हैं। Let's remove this as well और इसके बाद हम इसको रिमूव करते हैं। ठीक है, तो ये सिलेक्शन का पार्ट नहीं है।
ये हमारी इमेज होगी सेलेक्ट। इसके बाद हम इसको mask करेंगे। जैसा कि हमने illustrator में एक स्केयर ड्रॉ किया था और उसके अंदर अपनी इमेज को mask किया था, तो जो उस स्केयर से बाहर इमेज थी वो हमें विजिबल नहीं है, लेकिन उसके अंदर विजिबल है। वेरी सिमिलर इन Photoshop, ये जो सिलेक्शन है हम चाहते हैं कि सिलेक्शन से बाहर वो पिक्सल्स जो सेलेक्टेड नहीं हैं वो इनविजिबल हो जाएं और जो पिक्सल्स हमारे सेलेक्टेड हैं वो विजिबल रहें ताकि हम उसको अपने डिज़ाइन में यूज़ कर सकें। तो उसका बड़ा आसान सा तरीका है, मैं लेयर्स वाले पैनल में जा रहा हूँ, यहाँ से जाके हम इस लॉक को फिल वक्त के लिए ख़त्म कर लेते हैं और मैं अपने लेयर्स वाले पैनल के अंदर ही, अगर आप बॉटम पे देखें आपको कुछ ऑप्शंस नज़र आएंगी और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन नज़र आएगी add a mask, add layer mask. Okay, so मेरे पिक्सल सेलेक्टेड हैं, मेरी लेयर सेलेक्टेड है जिसमें मैं इस mask को अप्लाई करना चाहता हूँ और उसके बाद मैं इस बटन पे क्लिक करूँगा तो इसने क्या किया, जो पिक्सल्स सेलेक्टेड नहीं थे वो पिक्सल्स गायब हो गए और जो पिक्सल्स मेरे सेलेक्टेड थे they are visible to me. So अब हम इस इमेज को यहाँ से सेव करते हैं, इसको सेव एज करते हैं, यहाँ से PNG select करते हैं because PNG हमारे उन पिक्सल्स को वाइट कलर में कन्वर्ट नहीं करेगी जो कि हमें विजिबल नहीं है। सो हम PNG इसकी सेव करते हैं, वापस illustrator में आते हैं, इस इमेज को डिलीट कर लेते हैं और इस इमेज को उठा के मूव करते हैं। सो जी ये हमारे पास रिज़ल्ट है। So there you can see कि जो हमारी सिलेक्शन है that is ready to use. हम इसको इमेज को साइड पे मूव करते हैं, लेट्स मूव द इमेज और इस इमेज को रीसाइज कर लेते हैं, इस इमेज को यूज़ कर लेते हैं अपने डिज़ाइन के अंदर। ठीक है, सो अगर आप कोई बैकग्राउंड यूज़ करना चाह रहे हैं तो आप इसकी बैक साइड पे कोई भी शेप को प्लेस कर सकते हैं। तो let's do another one thing. ये इमेज हमारी चली गई इस लेयर के अंदर, इस इमेज को हम बैक साइड पे ले जाते हैं।
ठीक है। और ये जो हमारा टेक्स्ट है हम इसको रीसाइज़ करते हैं और इसको रीसाइज़ ऐसे करते हैं कि लेट्स डू वन थिंग, ये हमारा टेक्स्ट मिसिंग आ गया, इसको हम थोड़ा सा मज़ीद रीसाइज़ करते हैं और, और इस टेक्स्ट को बैक साइड पे मूव कर लेते हैं। सो ये हमारा when nothing goes right go left selected है और इस इमेज को थोड़ा सा मज़ीद मैंगो को भी हम लोग इसकी बैक साइड पे ले जाते हैं। So this is how we can play with the images. आप इस इमेज को, इस ऑब्जेक्ट को यूज़ करके और इंटरेस्टिंग, uh, designs क्रिएट कर सकते हैं। सो, ये एक बड़ा बेसिक सा, uh, tutorial था, एक बड़ा बेसिक सा लेसन था कि इमेज को अगर आप क्रॉप करना चाह रहे हैं, uh, जो कि आपने किसी भी, uh, थर्ड पार्टी वेबसाइट से डाउनलोड की है, आपको पूरी इमेज नहीं चाहिए, आपको उसका एक सिर्फ एक ऑब्जेक्ट चाहिए उस इमेज में से, तो आप उस इमेज को सिंपल अपने Photoshop टूल में जाके एडिट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने सिर्फ दो सिलेक्शन टूल्स को देखा, quick selection and the lasso tool, और mask कैसे क्रिएट किया जाता है। आई होप कि आप अपने डिज़ाइंस को मज़ीद बेहतर बनाएंगे। अ, अब इमेजेस को उठा के उसमें से इंटरेस्टिंग ऑब्जेक्ट्स को क्रॉप करेंगे और अपनी इमेजेस में यूज़ करेंगे। सो लेट्स सी, कि what are you going to create. See you in the next lesson. Thank you so much.